नमस्कार आप सभी को फिर से डीजे सार्जन प्रोडक्शन में स्वागत है आज और एक नए वीडियो के साथ जो कि आप लोग देख रहे हैं आठ पीस चार पंद्रा है यहां पर एक जो कस्टमर है हमारे जो राजधनवर साइड के है उनके कुछ नया इस्पिकर है और उसमे मिल के सारा समान फिट करना अच्छा लगता है ताकि कास्टमर भी देखते हैं कि वो किस तरह से आन्बॉक्सिंग करते हैं और उनको भी सिखने का मौका मिल जाता है कि किस तरह से फिटिंग करना है किस तरह से वैरिंग करना है यह लड़का काफी खुस था यहां पर सब मिल एक एक करके सारा चीज को एरंज तो इधर हो गया इसके बाद आपका ये आनबोक्सिंग होगा उसके बाद फिटिंग होगा ये तो आप सभी कोई जानते हैं अगर आप कोई लेना चाहते हैं आप में से कोई भी लेना चाहते हैं तो एक चीज बोलेंगे कर पाते हैं तो यहां पर एक चीज आप लोग को बोलेंगे अगर आपको सही में लेना होगा तो आपको कोई जरुएत नहीं कि आपको यहां पर एडवांस करके जाना है तब ही आपका सिश्टेम रेडि होगा वैसा कुछ नहीं आप हमारे यहां पर आ सकते हैं समझ सकते हैं सरा चीज जानकारी सकते हैं उसके बाद लगेगा window की नहीं हम अब यहां पर लेना चाहिए तो आपको वापस कॉल करके वह लीस्ट वगेरह आप लोग ले सकते हैं रेकिन सबसे ज़्यादा ज़्रूर है कि पहले सारा चीज समझना thé यहां पर देख रहे हैं एक एक करके अन्बोक्सिंग किया जा रहा है मसीन को और यहां पर 4000 है उसके बाद 500 वाट जिसमें ट्यूटर बजेगा और यहां पर देखिए सिरियल नंबर एम्प्लिफायर का तक इस से यह दावा कर सके कि इनको जो समान मिला है वो 100% ओर्जिनल है तक कि इसे यहां पर कंशनेंसे कि अपैसे लिए आपके सामन किसे बहसे आपने मिर्यान कारने लगाते हैं तो उसका थोड़ा अलग से चार्ज पर जाता है यहां पर दोनों सेट आप जो टेस्ट हो रहा है दोनों ने एम्प्लिफायर एक जनका जो पुराना एम्प्लिफायर था उनको वह लाने के लिए बोले थे जिनका पुराना इसपीकर था यह भाई साब का इनको बोलें आपका एम्प्लिफायर लेते हैं ताकि उनसे हम टेस्ट कर सकें और इनको इनके सारे टीम को धेनवाद देना चाहता हूं कम से कम हमारे उपर विश्वास किये आगे भी इनको लेने का रहेगा कभी समानों मन चेंज करने का रहेग सेटिंग उटिंग के लिए तो उनका जो पारफेक्ट सेटिंग रहता है ना तो उसका जानकारी दे देते हैं ताकि वो आगे जो सिस्टेम अपना प्ले करेंगे जो काम करेंगे भाड़ा पकरेंगे तो वो अच्छा कुंडिशन से बजाएंगे अच्छी तरीका से वो वाट का इससे पहले जो सिस्टेम था वह 800 वाट का सेटिंग था यहाँ पर देख रहे हैं इधर भी आन्बॉक्सिंग हो चुका है कास्टमर यह लोग भी सारा समाल अपना आन्बॉक्सिंग कर चुके हैं यह फिल्याल दो ही एम्पलिफायर से बजाएंगे फिर बाद में पर कर सकते हैं यहाँ पर देखिए एक एक चीज इनको भी चेक करके दिखाया जा रहा है और फिटिंग भी सामने ही हो रहा है इधर देख सकते हैं लाइवन जो रात को काफी खुंखार दिखते हैं आख सब इन्होंने भी लाइवन जाली लिया है और काफी तागरा लूक लिख रहा है यहां पर देखे एक फिटिंग हो रहा है और इधार एक टेस्टिंग पे लगा हुआ है जो फूल जाली में है और इससे पहले वाला जो था आपका राजधनवर वाला वो गारी पे लोड है यह हम लोग का लोगो मैं धन्यवद देना चाहता हूँ इन भाई सब को और इनका टीम को भी जिनोंने हमारे उपर भरोसा बनाए रखे हम कोशिस करेंगे कि हमेशा इनको साथ दें और कोई भी दिक्कत होगा तो उनको हेल्प करें और यह आपका तीसरा सेट अप इसलिए बोलते हैं अगर किसी को और देने करेगा तो वो पहले और दे दीजेगा क्योंकि आपको टाइम रहते हुए समान मिल जाएगा नहीं तो काफी दिन या तो वेट करना पड़ेगा या तो टाइम ली नहीं दे पाएंगे आप लोग वीडियो में भी देखते हैं कितना जन यहां पर काम करते हैं फिर और यह तिसरा सेटप जो आप लोग को देखने को मिल रहा है पहला वाला जो आपका राजधनवर का था और सेकंड वाला पुटकी और यह वाला आपका चंदन क्यारी फर्खन का है थोड़ा सा भारी होता है लेकिन यहां पर डबल जाली में इसमें भी एक सॉलिड लूक आ नहीं दिखता है आपका जाली पे कोई फोकस उतना भी नहीं करता है लेकिन अगर आपका क्वालिटी खराब रहे तो फिर प्रोब्लेम रहता है यहां पर इन भाई साब सभी को धन्यवाद आप सभी भीवर्स को धन्यवाद और आप सभी का दिन सुभो जय हिंद जय भारत हुआ हुआ है